इदर आपको प्लेडिस्ट मिल जाएगा आपको बहुत कुछ ही बताऊंगा जो आपको मदद करेगा आगे के प्रॉब्म को सॉल्ड करने में अगर आप कोई चीज को सर्फ बना रहे हैं तो ओके आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट इगा अपने जलने को सब्सक्र सब्सक्राइब करवा हैं अपने दोस्तों को मुबाइल ने भी जो है अब में चैनल को सब्सक्राइब करवा के प्लीज अपना सपोर्ट दिखाएं ओके विद इस आम गोई तो स्टार्ट और कोई बापास नहीं होगा सिर्फ और इस टॉपी पे डिसकस करेंगे फुली फो बताऊंगो वैसे आपको समझ के बनाना है हैं हैंस evaluate for the transform of this f of x को निकालना ही बता आपको करना क्या होगा इसको evaluate करना किसको yes this part that is integration 0 to infinity sin x upon x dx fine okay with this I am going to start the solution of this problem okay अब भ्यांस देखो जो मैं बोल रहा हूं for the transform क्या होता f of x का formula अपना पहले ही डिसकस कर चुके हैं that is the for the transform of f of x is given by f of s equals to integration minus infinity to infinity f of x into e की पावर i s x dx ओके इसी को हम क्या लिख सकते हैं for your transform of f of x लिख सकते हैं ओके ये f क्या है for the transform है किसका f of x का तो इसी को हम क्या करते f of s लिखते हैं which is equals to integration minus infinity to infinity f of x into e की पावर i s x dx ओके अब सुनो जो मैं बताने वाला हूं देखो यहां पर क्या आपको mod x दिया हुआ है यहां क्या दिया है mod x दिया है आपको पता है mod से बाहर जब value निकलता है x का तो क्या positive हो सकता है यहां पर क्या limit दिया है minus infinity is infinity तो मुझे इसको design करना पड़ेगा कैसे करेंगे वही चीज में आपको बताने वाला हूं मैं पहले वाले पार्ट को लेगे चल दा हम फिलालो भी तो mod से बाहर जब x के निकलेगे तो positive भी निकल सकती है तो देखते हैं जब positive निकले तो उसको behavior क्या होगा ठीक है let's suppose x के वाले यहाँ पर क्या निकलती है positive निकलती है तो यह क्या होगा x is less than 1 वा कि नहीं अब मालो यह क्या होगा इसके बाहर मौट के बाहर क्या निकला negative x निकला देखो यह अपना क्या पहला वाला पार्ट हो गया मायनस सब्जों में इसी मानज से लिएअछ प्रते क्लिए पाल लान सवाइं मायपने नंबा लाइन लाइन क्या मार निए लिए तू है और यहां पर नायगे मन लाइन है एक कि अपने गए के मालन है यשत अगए अडिक शुच्वणत गाण लो 9 सेद्न UM X के value कहां exist करिए when s less than 1 और x is greater than minus 1 मतलब minus 1 से बड़ा होगा और 1 से छोटा होगा तो कहां पर लाई कर रहे हैं यहां पर लाई कर रहे हैं है बाश समझ को इसको त्म आपको दिखे clear है ओके ठीक है अब यह जो आप मौड ऑफ एक्स इस लेसं वन दिया हुआ है उसके लिए में इस कंडिशन को लिए क्या है हमें और यहां पर बता अपने एक्सी मतलब एक्सी मतलब यहां से यहां तक क्या होगा अपनी फंक्शन की वैल्यू अब मैं सेकंड वाले यह पार्त मे अपम ओडीम खोट हए करें रहिए अतना फ्रत्रूं को तो नेर्ट बúcar करतो हुए तो प्रकेश किया होगा है अपनी अ जबहां के नहीं मतलब यह कॉन से कंडिशन कीम बदाए है X is less than minus 1 मतलब minus 1 जब छोटा होगा तो जब 1 से बाड़ा होगा तो उस case पर फंक्षन क्या है? 0 है मतलब यहाँ पर अपना क्या है? minus infinity है और यहाँ पर अपना क्या होगा? infinity है मैंनस infinity से minus 1 के लिए हमारा क्या बन जाएगा? यह 0 हो जाएगा फिर minus 1 से 1 अपना क्या होगा? यह 1 हो जाएगा फिर 1 से लिएक infinity अपना क्या हो जाएगा? यह 0 हो जाएगा मैं क्या बोला है हहां तक का? यही था इस question का सबसी important part आगे भी कुछ important part आएगा तो प्लीज उसको भी आप देखियागा ठीक है? but I hope का आपको यहां तक क्लिर हो चुका होगा तो देख लेका और चीज़ में बता रहा हूँ को फिर से एक बार that is जब यहाँ पर है that is minus 1 से 1 होगा तो उस case में फंक्शन अपना क्या हो जाएगा but जब minus infinity से minus 1 लेंगे तो 0 जब मैं infinity लोगा तो क्या होगा अपना पर फंक्शन जीर हो जाएगा उसको आपन पर detail में देख चुके है अगर आपको समझ भी नहीं है तो प्लीज इसको आप फिसे बार देख लेना मैं आगे बाढ़ रहा हूं क्योंकि उसको और discuss करूंगा तो question जो है आपको भालतु में वीडियो जो है लेंदी हो जाएगा ठीक है अब देखो इसको जो है मैं इसको तीन भाब में तोड़ दिया कैसे बताओ minus infinity से infinity दिया हुआ है तो minus infinity से minus 1 तर में दिखा दिया F of x into e के पाहई I$I$X dx दिया फिए यहां पर क्या क्या हम से इनफिनिटी से minus 1 वाले case में और एपना function क्या है दो दुन हो जायेंगे ओकि हमारे पास जब अपना limit minus one से one दिया हुआ तो उस case में f of x अपने क्या दिया हाँ पर one दिया हुआ है तो यहाँ पर हम क्या रखेंगे उसी one को रखेंगे और integrate करेंगे limit करेंगे minus one से लेके one okay one into e की power is dx हो गया ठीक है जी फाइन आगे बढ़ते हैं इसको solve करेंगे तो मुझे पता है integration of e की power is x with respect to x क्या होगा आप पर e की power is x आपाँ ने जो x का coefficient that is is इसको पर नीचे लग दिये limit गोसर minus one to one ओके यह क्या है constant इसको बाहर रख दिये अपर लिमिट यहां पूट करेंगे x के जहां पूट करेंगे e की power is हो जाएगा minus lower limit that is यहां पर क्या होगा e की power minus is हो जाएगा अब ध्यान से समझो क्या बोलता हूं हमारे पास एक formula है कौन सा बता हो तो यह वाला formula since we know that sin yes आपको दिखा होगा क्या हो हो, sin x से कोश्च差 क्या हlawता a e की power i x minus e की power minus i x अपर में two i ओके यहां पर देखो तो क्या होगा ? यहां पर x के यहां पर डीकोhि क्या लिखा हो यहां पर s लिखा हो है ओके existe miners को Lex को छोड़ो दो यह वाले part को देखो Southern पॉर देखो चीए तो यह आपने क्या हो जाएगा यह वाला पार्ट हुआएगा देखो यह वाला पार्ट हुआ कि नहीं तो यहां पर लिख रेकिन की इसको हम लिखेंगे 2 sin s और यह जो s यहां बच्चा वात उसको पर यहां पर नीचे में लिखती है ओके यही है अपना Fourier transform of f of x that is f Fourier transform equals to क्या होगा अपना 2 sin s upon s तो पहला वाला जो part आपका है वो successfully solve हो चुका है ठीक है देखो यहां पर क्या था Fourier transform of this function f of x अब मुझे करना क्या है second वाले part को solve करना that is evaluate 0 to infinity integration 0 to infinity sin x upon me x dx तो उसको जो हम यहां पर आके solve करने वाले हैं तो उसको solve करने के मुझे करना क्या पड़ेगा inverse Fourier transform का help देना पड़ेगा तो आको पता हूंच यह formula क्या होता है f of x equals to 1 upon me 2 pi integration minus infinity से infinity infinity f of s यह पने क्या for x transform है तो यहां पर जो value निकला है उसको अपन यहां put up करेंगे into e की पर minus i s x ds ध्यान दख लिएक है यहां पर क्या है उसको s के respect में यहां पर इंटीरेट कर रहे हैं और for x transform क्या करें थे x के respect में उसको पर as it is है integration minus infinity to infinity even value रहां put up कर दिये into e की पर minus i s x ds हो गया ठीक है अब देखो यहां पर क्या पर यह 2 2 आपसमें cancel हो जाएगा ठीक है तो हमाँ पर देखो क्या बचेंगा वहना पर पर बचेंगा integration minus infinity इस लेके infinity तब का sin s upon s into e की पर i s x ds ओके यहां पर गलती से लिख दिया था पर ध्यान रखना क्या है जेनरली हम दो यहां पर हमेशा dx लिखते हैं तो मैं भी गलती से x लिख दिया था यहां पर but you need to remember this that is हम क्या करें उसको x के नहीं s के respect में इसको अपर integrate करें ओके अब आगे बढ़ते हैं यहां तक अपर निकाल चुके थे but हमें question निकालना क्या बता हो यह पार्ट निकालना है that is 0 to infinity integration 0 to infinity sin x upon x dx निकालना है as it is रखना है यहां पर इसको अटाना है तो इसको कैसे अपना अटाएंगे जब x के लिख में यहां पर zero put करूँगा okay तो यहां पर x के लिख पूट कर दी that is f of 0 यहां पर हो गया इसको मैं बात में बताऊंगा okay f of x that is f of 0 हो जाएगा one upon pi as it is लिख लिख लिया integration minus infinity to infinity sin s upon s यहां पर क्या अपना ds आजाएगा ठीक है अब देखते हैं यहां पर यहां पर यहां कैसे आया okay देखो हम यहां पर क्या पूट किया है x equals 0 पूट किया है आपको पता हो चीए कि number line में देखो यहां पर number line में 0 कहां पर आता है that is mod of x less than 1 दिया हुआ है उस case में मेरा function क्या पर 1 था और यह कावा आया था जब number line में आपन जब ड्रॉट किये थे यहां पर आया था इसको आपन अल्रेडी discuss कर चुके हैं तो इसलिए मैं इसको और यहां discuss नहीं कर रहा हूं माइनस 1 से 1 में अपना function क्या था 1 था और हमको यहां पर क्या लेना बताओ x2 को 0 पूट अप करना है तो x2 कर आएगी इस minus 1 से 1 के बीच में आएगा तो since minus 1 से 1 के बीच में आ रहा है जिसका function क्या है पर 1 दिया हुआ है तो हमें यहां पर करेंगी yes that is f of x जो यहां पर दिख रहा था ना उपर में यहां पर हम क्या पूट करेंगी यहां पर 1 पूट करेंगी when x is equal to 0 अब देखो क्या है इसको मैं इसे क्वेट करता हूं तो क्या होगा इस वाले पार्ट को मैं यहां पर लिख दिये और यहां पर shift करती है okay that is integration minus infinity to infinity sin x sin s upon s ds यहां पर क्या होगा पाई हो जाएगा ठीक है अब देखो इसको मैं इस फॉर्म में लिखा हूं ठीक है बट इसको इस फॉर्म में लिखने पहले कुछ आपको पता हूं चाहिए that is sin s अपने क्या होता है एक और function होता है और s अपने क्या और function होता है अगा आपको नहीं पता तो उसको में आपको discuss करके बताऊंगा वही चीज़को में लिखा हूं ठीक है माल लो यह अपने क्या f of s है that is sin s अब odd function even function चेकर से करते है on putting s equals to minus s यहां पर क्या s के फॉर्म में दिया तो minus sign s हो जाएगा और यह अपने क्या है f of s है तो यह अपने क्या है minus of f of s हो गया तो since f of minus s equals to minus of f of s है तो यह अपने क्या होगा यह function क्या होगा अपने यह और function जाएगा ठीक है also अगर मैं s को देखूं that is for f of s equals to s यहां भी क्या है जब मैं s के जाएपर minus s put करूँगा तो क्या होगा minus of f of x बनेगा it means नीचे वाले भी क्या है अपना दिया होगा यह और function है तो उपर में और function है देखो यहां पर लिखा हो में वह चीज़ को यहां पर और functions but we know that odd upon odd क्या हो तो अपना यह even हो जाता है function okay तो since यहां पर odd function दिया है नीचे वे अपना क्या odd function दिया है तो odd upon odd आपना क्या even function जाएगा अब चुंकि अपना यह even function हो जायाएगा तो हम क्या करेंगे इसको minus infinity से infinity क्या क्या करेंगे twice लिखे okay integration zero to infinity लिख देंगे sin s upon s ds कर लेंगे और यह अपना क्या होगा यह pi हो जायाएगा तीक है अब हमें क्या करना था देखो हमें क्या करना इसके वेली निकालना है तो इसके वेली हम कैस्कर निकर लेंगे इस to open यहां transfer कर लेंगे that is integration zero to infinity sin s upon s ds equal to pi upon m2 ओके और करना के देखो हमको यह वाला पार्ट निकाला था Yes, that is integration 0 to infinity sin x upon x dx और यहां compare करो तो क्या होगा आपको वही जो value आपके हाँ पर मेरे चुका है But यह तरीका क्या है गलात होगा Okay, क्यों? क्योंकि though we have talked about this That is odd upon even होता है But even function के लिए हम इसको तब लिख पाएंगे जब हमारा limit क्या होगा? Minus a to a, minus l to l, minus pi to pi ऐसा कुछ अगर दिया होगा But यहां पर क्या आपको दिया है? Infinite दिया हुए है Okay, infinity के case में दिया हुए कि बीचे आप जो महनद क्या हो ना उसको जो है आपको बेगार देगा Okay, तो करना क्या है? इसके बाद जो है अगला step इसको आप अपलाई करिएगा Okay, अब यह steps क्या है? इसको आपन डिस्कस कर लेते हैं देखो Limit अपने क्या है, minus infinity to infinity दिया है तो हम इसको क्या करेंगी? और यह अपने क्या even function है तो we can rewrite this as limit a tends to infinity this can be written as 2 times integration 0 to a Okay, और यहाँ पर जो चीज दिया है उसको पर यहाँ पर आपको आपको यहाँ पर आपको यहाँ पर आपको यहाँ पर तो देखो हम वो क्या करना है? इस 2 को पर यहाँ पर transfer कर देंगे तो limit a tends to infinity 0 to a sin s upon s ds हो गया इस 2 को पर वहाँ transfer के दो अपने क्या होगा? यह 5 by 2 हो जायागा अब limit tends to infinity यहाँ पूट कर दो तो यहाँ पर क्या होगा? 0, 0 रहाएगा और यह अपने क्या होगा? infinite हो जायागा तो integration 0 to infinity sin s upon s ds equals to 5 by 2 variables को change कर दो वहाँ साब कुछ नहीं है तो क्या बन जाना है आप देखो 0 to infinity sin x upon x dx equals to क्या बनेगा आपके फाइनल अपना 5 by 2 बनेगा और यह अपना क्या है? फाइनल आंसर है ओके? Thank you so much